Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा फ्लावरिंग प्लांट लेके आई हूँ जो सभी गार्डनर्स का फेवरेट होता है और मेरा तो बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है, क्योंकि ये एक ऐसा प्लांट है जो बहुत कम देखभाल में बहुत ज़्यादा हैवी ब्लूमिंग करता है और बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग इनके फ्लावर होते हैं। तो आज मैं आप लोगों से इन प्लांट की केयर टिप्स शेयर करूंगी, साथ ही वो सीक्रेट भी शेयर करूंगी जिससे मेरे प्लांट में बहुत हैवी ब्लूमिंग होती है। तो चलें देख लें इस प्लांट को। तो देखिए है ना बहुत ज़्यादा खूबसूरत सा फ्लावरिंग प्लांट। तो ये हाइब्रिड Kalanchoe के प्लांट हैं जिनमें बहुत ज़्यादा हैवी ब्लूमिंग होती है। अभी तो इनमें बस ब्लूमिंग की शुरुआत हुई है, आगे आगे देखिए सारी ही बास्केट इन फ्लावर्स से इतनी ज़्यादा भर जाएगी कि इनमें लीफ भी बिल्कुल नज़र नहीं आती है। तो इसमें काफ़ी सारे कलर्स भी आते हैं, मेरे पास भी इसके फोर से फाइव कलर हैं और सभी प्लांट्स में बहुत अच्छी ब्लूमिंग होती है। आप इस मिजेंटा कलर के प्लांट को देख सकते हैं। देखिए इसमें कितनी ज़्यादा हैवी ब्लूमिंग हुई है कि इसमें लीफ भी नज़र नहीं आ रही है। बिल्कुल ऐसा लग रहा है ना जैसे कोई बुके रखा हो, इसलिए ये प्लांट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। आगे मैं आपको इसका रेड कलर दिखाती हूँ, उसे भी आप देखिए, फिर आपका मन ना मोह ले तो कहिएगा। तो देखिए इसमें कितनी ज़्यादा हैवी ब्लूमिंग हुई है, ये प्लांट बिल्कुल फूलों से लद चुका है, इतने ज़्यादा इसमें फ्लावर हैं। और आप इसका पॉट देखिए, ये कितनी छोटी सी बास्केट में लगा है। मैं आपको दिखाती हूँ कितनी सैलो बास्केट में लगा है और इसके बावजूद इसमें इतनी ज़्यादा हैवी ब्लूमिंग हो रही है। तो फ्रेंड ये जो प्लांट है बहुत ज़्यादा इजी टू ग्रो प्लांट है और ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली मिलता है। हमारे यहाँ नर्सरी में ये प्लांट 80 टू 150 रुपीज़ में मिलता है। तो मैंने इसका बहुत ज़्यादा छोटी सी कटिंग कह लें या प्लांट कह लें, बहुत छोटा सा जो प्लांट है वो मैंने 80 रुपीज़ में लेके आई थी। ये जो रेड कलर की Kalanchoe है, ये बस इतना सा बड़ा प्लांट मैंने 80 रुपीज़ में लेकर आई थी। और अब आप मेरी बास्केट देखिए, ये कितनी ज़्यादा बास्केट तैयार हो गई है और एक बास्केट में लगभग थर्टी टू फोर्टी प्लांट्स होंगे। यानी एक ही प्लांट से मैंने अब इतने सारे प्लांट मल्टीप्लाई कर लिए हैं कि मेरा आधा गार्डन तो इन Kalanchoe से ही भर गया है या सज गया है। तो ये काफ़ी इजी टू ग्रो प्लांट होते हैं। और ये जो आप छोटे-छोटे प्लांट देख रहे हैं ये सारे बेबी पप से तैयार हुए हैं। मतलब ये प्लांट कटिंग से भी बहुत इजीली ग्रो हो जाते हैं और इनके साइड से ना छोटे-छोटे से बेबी पप्स निकलते हैं, तो जिन्हें हम ट्रांसप्लांट करके और फिर न्यू प्लांट तैयार कर सकते हैं। और ये लीफ से भी बहुत इजीली ग्रो हो जाते हैं। बट जो लीफ से प्लांट ग्रो होते हैं ना, उनके ग्रो होने की प्रोसेस बहुत ज़्यादा स्लो होती है, बहुत लॉन्ग टाइम लगता है। और ये जो मिजेंटा और येलो कलर के प्लांट है, ये सभी प्लांट मैंने वन ट्वेंटी रुपीज़ में लेके आए थे। तो अब ये येलो वाले की भी आप देख सकते हैं कि ये फाइव बास्केट मेरी तैयार हो गई है। और जो ये मिजेंटा कलर है, इसकी भी मेरे पास सेवन बास्केट थी। मतलब इस बार तो और ज़्यादा प्लांट हो जाते हैं, लेकिन जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि इस बार कितनी ज़्यादा हैवी रेन हुई थी और इस प्लांट को मॉइस्चर बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। लेकिन मैं टेरेस में गार्डनिंग करती हूँ तो इतना स्पेस नहीं होता है कि आप सारे प्लांट को बारिश से बचा के रख सकें। तो मेरे काफ़ी सारे प्लांट, फ़र्स्ट टाइम मेरे प्लांट ख़राब हुए हैं। और जो ये आप देख रहे हैं, ये देसी Kalanchoe के प्लांट हैं। तो अब इसकी सॉइल मिक्सचर की बात करें तो इसे बिल्कुल वेल ड्रेन सॉइल पसंद होती है। जैसे हम सकुलेंट के लिए तैयार करते हैं ना, क्योंकि ये भी एक सकुलेंट की ही वैरायटी है तो इसे भी वेल ड्रेन सॉइल पसंद होती है। तो मैं इसकी जब पॉटिंग सॉइल तैयार करती हूँ तो उसमें मैं fifty percent soil, forty percent river sand और टेन परसेंट कंपोस्ट ऐड करती हूँ। मैंने इसमें कंपोस्ट सिर्फ टेन परसेंट ऐड किया है, तो इसे बहुत ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती है। मैंने काफ़ी सारे लोगों को देखा है कि इसमें बोन मील, डीएपी और ना जाने कौन-कौन से केमिकल फर्टिलाइज़र ऐड करते हैं, तो भी उनके प्लांट में इतनी हैवी ब्लूमिंग नहीं होती है। और जबकि मैं इस पर सिर्फ टेन परसेंट गोबर की खाद ऐड की है और जब इनमें बर्ड्स बनना स्टार्ट हो गई थी तब मैंने इस पर दो बार मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइज़र दिया है, तो भी काफ़ी अच्छे से इनमें बर्ड्स बनी है और काफ़ी हैवी ब्लूमिंग हो रही है। तो इसका एक ही रीज़न है कि मैं इस प्लांट को फुल सन में ही रखती हूँ, मतलब जहाँ पे इसे सुबह से लेके शाम तक की अच्छी तेज़ धूप मिलती है, मैं ऐसी जगह में इस प्लांट को रखती हूँ जिससे इनमें बर्ड्स बहुत ज़्यादा बनती है। और वाटरिंग की बात करें तो इसे मॉइस्चर बिल्कुल पसंद नहीं होता है, क्योंकि ज़्यादा मॉइस्चर रहता है सॉइल में तो ये इनकी जो प्लांट है इनमें फंगस लगना शुरू हो जाता है और ये रॉट होकर ख़राब होने लगते हैं। तो जब इनकी जो सॉइल है वो पूरी तरीके से ड्राई हो जाती है, मतलब मैं इसे एक से दो दिन तक ड्राई साइड में रखती हूँ, उसके बाद ही इनमें वाटरिंग करती हूँ। कई बार तो मैं वन वन वीक तक इन प्लांट में वाटरिंग नहीं करती हूँ। हाँ, जब इनमें बर्ड्स बनने लगती है, फ्लावरिंग होने लगती है, तब फिर इनमें हमें रेगुलर वाटरिंग करना है, मतलब हल्का सा इनमें मॉइस्चर बना के रखना है, तो फ्लावर लॉन्ग लास्टिक चलते हैं। और ये एक ऐसा प्लांट है जो इंडोर भी चल जाता है और आउटडोर भी चल जाता है। मतलब जब इनमें ऐसा फुल ब्लूमिंग हो जाए तो इनको आप इंडोर भी रख सकते हैं, तो इनके फ्लावर काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चल जाते हैं।
बट जब तक बर्ड्स ना बनी हो, तब तक इन्हें धूप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तब तक आप इन्हें फुल सन पर ही रखें तो ये प्लांट बहुत अच्छे से चलेंगे। और ये जो आप देख रहे हैं, ये सारी देसी वाली Kalanchoe है तो ये काफ़ी ज़्यादा हार्डी वैरायटी होती है। आप इन्हें कैसे भी, हम इसको रफ एंड टफ प्लांट कह सकते हैं कि ये बहुत आसानी से कैसे भी आप लगा दें तो ये लग जाते हैं और इनकी बहुत छोटी से छोटी कटिंग भी लग जाती है। तो देसी Kalanchoe में भी दो वैरायटी आती है, जो मैंने अभी आपको रेड और येलो दिखाया है। अब पॉट साइज़ की बात करें तो इन्हें आप सेलो पॉट में ही लगाएं, डीप पॉट में बिल्कुल ना लगाएं, क्योंकि डीप पॉट में लगाएंगे तो उसमें ज़्यादा टाइम तक मॉइस्चर होल्ड रहेगा, जिससे प्लांट में फंगस लग सकता है। और इस प्लांट के मरने का सबसे बड़ा रीज़न फंगस ही होता है। और फ्रेंड्स, ये एक ऐसा प्लांट है जिसमें मैंने अभी तक कोई भी पेस्ट अटैक नहीं देखा है। लगभग मैं फाइव सिक्स ईयर से इस प्लांट को ग्रो कर रही हूँ, लेकिन आज तक मुझे इस पर कोई भी पेस्ट की प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ी है। बस जब समर सीज़न होता है, जब बहुत ज़्यादा तेज़ धूप हो जाती है, तो इसमें हल्के फुल्के से मिलीबग दिखाई देते हैं, लेकिन वो भी अपने आप ही चले जाते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा हार्डी प्लांट है और जिसमें से ये जो रेड कलर की Kalanchoe है, ये तो बहुत ही ज़्यादा हार्डी प्लांट है। तभी तो आपने देखा कि मैंने एक छोटी सी कटिंग से कितने सारे प्लांट्स बना लिए हैं, जिन्हें मैं अभी सेल करने जाऊंगी तो ना जाने कितने थाउजेंड के ये प्लांट हो जाएंगे। तो फ्रेंड, ये बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट है, बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है और जो बिजी गार्डनर्स है उनके लिए तो ये बेस्ट प्लांट है। तो इसे अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए। I think मैंने Kalanchoe से रिलेटेड सारे ही पॉइंट को कवर किया है। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।